तो आज की वीडियो में मैं तुम्हें completely scrap से email warm up करके दिखाऊंगा जिससे तुम्हारा email कभी भी spam में नहीं जाएगा वैसे तो email warm up करने के लिए या तो बहुत time लगता था या तो पैसा पर इस वीडियो में मैं तुम्हें दोनों खर्च करने से बचाऊंगा तुम्हारा नया हो या पुराना कोई भी email अगर spam में जा रहा है तो उसे free में warm up करना सिखाऊंगा और कुछ भी over complicated नहीं करूंगा बस मैं जो जो बताऊं साथ में follow करते रहना तो hi I am Abishek co-founder at Fluteup a social media marketing agency और हम भी अपने emails ऐसे ही warm up करके cold out reach करते हैं ताकि वो spam में न जाएं So let's dive in देखो पहले email warm up करने से पहले मैं यह assume कर रहा हूं कि तुमने Gmail account बना लिया है अब चाहे free बनाया हो या domain purchase करके बनाया हो दोनों का process सेम ही होगा और दूसरी चीज कि हम free warm up स्नोफ का use करके करेंगे जो कि 15 दिन free trial देता है और यह more than enough है क्योंकि warm up एक week के अंदर ही हो जाता है और अगर तुम्हें lifetime के लिए unlimited free warm up करना है तो comment में link लिख दो वहां में तुम्हें एक document की link दूँगा जो कि step by step guide है जिसमें लिखा है कि तुम कैसे unlimited free warm up कर सकते हो तो सबसे पहले तुम्हें search करना है snowoff.io या description से link ले लो फिर ऐसी website का interface खुलेगा यहां तुम्हें sign up पे click करना है then यहां पे जो Gmail ID तुम्हें warm up करानी है उसे sign up कर लो अपना नाम और phone number भी डालके create account पे click कर दो then तुम्हारा ऐसा page खुलेगा इसमें तुम्हें 4th number पे deliverability पे जाना है तो Gmail SMTP पे click करना है अब ऐसा page खुलेगा अब यहां ध्यान देना क्योंकि सब यहीं पे mistake करते हैं यहां पहले box में तुम अपना same नाम डालोगे जो तुम्हें sign up के वक्त डाला था फिर यहां वही same email डालो अब आता है app password तो यहां get SMTP password पे click करो फिर यहां पे इस Gmail का password डालो जो तुमने बनाया होगा then go to your Google account अब यह page खुलने के बाद security के option पे click करो फिर नीचे आके two step verification को देखो अगर तुमने पहले सी on करके रखा होगा तो यहां दिखाएगा वरना नया नया बनाया है तो off ही होगा अगर off है तो इस पे click करो जो account warm up करना है उसे choose करो then ऐसा page खुलेगा अब यहां पे अपना phone number add करो phone number add करने के बाद save कर दो अब बस back जाओ और यहां उपर search करो app password then उसको open करने के बाद फिर यहां पे app name मागेगा अब तुम किसी भी app का नाम दे दो जो laptop या phone में हो उससे कोई दिक्कत नहीं होगी for example मैं outlook का नाम दे रहा हूँ then यहां से create दबा दो अब इसे cut मत करना इसे यही से copy कर लेना वरना मिलेगा भी नहीं then done कर दो अब उसे यहां लाके paste कर देना फिर यहां check connection पे click कर देना अब यह check करेगा तुम्हारे email की validity फिर यह successful होने के बाद then यह होने के बाद तुम नीचे आना then यहां fixed delay में अपने मन से जितना भी gap चाहिए हर warm up के बीच उसे set कर लेना मैंने 300 second किया है मतलब 5 minute का gap रहेगा हर email के बीच then तुम चाहो तो signature भी add कर सकते हो पर कोई important नहीं है then अगर तुमने domain purchase किया है तो यहां पे sub domain डाल दो वरना ignore करो and last में आके add account कर दो अब step 1 complete इसे cut करो then second step में यहां पे reply rate को 45 कर दो क्योंकि maximum 45 ही allowed है then warm up की deadline डाल दो तुमारी मर्जी वरना direct next पे click कर दो अब इस page पे starting volume को 5 पे set कर दो और daily volume increase को भी 5 पे set कर दो then daily sending goal को 15 कर दो and उसके बाद next पे click कर दो अब इस page पे AI powered को choose करो बाकी दोनों तुमारे काम के नहीं है then next पे click करो अब last step यहां पे बस अपने हिसाब से days choose कर लो मैं तो suggest करूँगा सारे days selected रहने देना then नीचे आके start पे click कर दो और congratulations हो गया तुमारा free email warm up setup अब 2-3 दिन वेट करो और उसके बाद email भेजना शुरू कर दो शुरुआत में कमी भेजना 10-20 के around and उसके बाद frequency धीरे धीरे बढ़ाते रहना और हाँ अगर lifetime free warm up चाहिए तो comment करो link बाई